Hello friends, कैसे हैं आप? I hope you good fine. आज की वीडियो में बात करेंगे वुमेन्स के प्रॉपर्टी राइट के बारे में और जानेंगे कि एक महिला का उसके पति की प्रॉपर्टी में क्या अधिकार होता है और एक महिला का ही उसके सास ससुर की प्रॉपर्टी में क्या अधिकार होता है। इन दो क्वेश्चंस के आंसर आपको आज की वीडियो में देने वाला हूं। और अगर आप अपनी समस्या के लिए हमसे डायरेक्ट भी कोई राय लेना चाहते हैं, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Appointment का लिंक है, वहां से बुक करके आप हमसे डायरेक्ट बात भी कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, सब्सक्राइब नहीं करा सो प्लीज़ कर दें, बेल आइकन दबा दें ताकि जब भी मैं कोई छोटी सी इंफॉर्मेशन वाली वीडियो लेकर आऊँ आपको उसकी नोटिफिकेशन मिले, उसको देख सको। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो बिना किसी देरी से। सबसे पहले दोस्तों, एक पत्नी का उसके पति की प्रॉपर्टी में जो अधिकार होता है वो हम दो तरीके से बांट देते हैं। पहले पति की जो थी सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी थी, ओके, पति की सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी में पत्नी का हक कितना होता है। देखिए दोस्तों, अगर पत, पति जो है वो जीवित है, ओके, पति जीवित है और उसके पास जो है सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी है, यानी कि उसने खुद अर्जित की है प्रॉपर्टी, खुद कमाई है प्रॉपर्टी, वो प्रॉपर्टी पति अपने जीवी जीते हुए वो किसी को भी दे सकता है। ज़रूरी नहीं है महिला उसके उस पर जो है अपना हक उस अपना क्लेम करे तभी उसको मिलेगी। उसका पति वो किसी को भी दे सकता है, चाहे वो सारी की सारी अपने बेटे को दे दे, चाहे उसकी पत्नी को दे दे। इसमें पत्नी जो है पति से जो है अपना राइट जो है क्लेम नहीं कर सकती, क्योंकि पति की सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी है, वो जिसको मर्जी दे दे। अब बात करते हैं पत्नी पति के मर जाने के बाद अगर पति ने वसीयत नहीं करी, पति ने विल नहीं बनाई अपनी प्रॉपर्टी की कि किसको जाएगी किसको नहीं जाएगी, उसने ऐसा कुछ मेंशन नहीं करा, इस केस में पत्नी जो है क्लेम कर सकती है। अगर वसीयत नहीं बनी हुई तब पत्नी क्लेम कर सकती है कि मुझे मेरा अधिकार चाहिए, मेरा राइट चाहिए उस प्रॉपर्टी में जो उस व्यक्ति ने खुद अर्जित करी थी। वैसे पति के जीवित जी वो किसी को भी दे सकता है, कोई भी विल बना सकता है, उसको चैलेंज नहीं करा जा सकता। अब बात करते हैं पति के जीते जी महिला कैसे क्लेम कर सकती है। पति के जी जीते जी महिला, पहली बात तो ये, अगर दोनों ने मिलकर पैसे डाले हैं प्रॉपर्टी परचेज करने के लिए, इस केस में भी महिला जो है क्लेम कर सकती है कि हमने बराबर पैसे डाले हैं और दोनों के नाम पे वो प्रॉपर्टी थी और मुझे मेरा हक चाहिए उस प्रॉपर्टी में से, तब वो क्लेम कर सकती है। दूसरी बात ये कि अगर महिला ने पैसे लगाए थे और महिला ने उस प्रॉपर्टी को अपने पति के नाम पे कर दिया, अब इस केस में महिला चाहती है कि मैं अपने पति से प्रॉपर्टी वापस ले लूं, वो कैसे ले सकती है? इस केस में महिला को एविडेंस देना पड़ेगा कि उसने पैसे कैसे दिए थे प्रॉपर्टी परचेज के लिए जो कि उसके पति के नाम पे है।
एविडेंस क्या हो सकता है? बैंक ट्रांजैक्शन हो सकती हैं कि बैंक के थ्रू उसने पैसे दिए हैं, उसमें हिस्ट्री आएगी पासबुक में, ये सारे एविडेंस उसके पास होने चाहिए जो कि वो कहती है कि मैंने पैसे इस तरह चुकाए कि अब उस अपने पति के नाम पे मैंने कर दी प्रॉपर्टी, लेकिन पैसे मैंने दिए, उसके पास ये ऐसी हिस्ट्री होनी चाहिए। साथ में दोस्तों मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूँ सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी के लिए कि अगर पति ने वसीयत नहीं करी और पति मर गया तो उसकी प्रॉपर्टी में अकेला पत्नी का हक नहीं होगा, उसके बच्चों का हक भी आ जाएगा, उसकी माँ का हक भी होगा उस प्रॉपर्टी में। ये बात ध्यान रखने वाली है। लेकिन अगर पति ने वसीयत नहीं करी तो पत्नी क्लेम ज़रूर कर सकती है, लेकिन अपना हक क्लेम करेगी, ना कि कि उसको सारी प्रॉपर्टी दी जाएगी। इसके अलावा फ्रेंड्स, कई बार ऐसा होता है कि जब कोई डिवोर्स केस चलता है तो पत्नी अपना प्रॉपर्टी राइट क्लेम करना चाहती है। उस डिवोर्स केस में पत्नी जो है प्रॉपर्टी राइट क्लेम करना चाहती है, लेकिन दोस्तों हमारे कानून में कोई भी प्रॉपर्टी राइट नहीं है पति के जीते जी अगर उसने खुद अर्जित करी है प्रॉपर्टी उसमें। ओके, और पत्नी जो है मेंटेनेंस क्लेम कर सकती है लेकिन प्रॉपर्टी क्लेम नहीं कर सकती। प्रॉपर्टी क्लेम कैसे करेगी? प्रॉपर्टी क्लेम परमानेंट एलिमनी के थ्रू वो कर सकती है। परमानेंट एलिमनी जैसे कि एक इकट्ठे पैसे जो हैं पत्नी को दे दी जाते हैं उसको गुजारा करने के लिए, मेंटेन करने के लिए अपने आप को। और पत्नी ये कह सकती है, एप्लीकेशन डाल सकती है कि मुझे पैसे नहीं चाहिए, इसके बदले में मुझे पति की जो है कुछ प्रॉपर्टी दे दी जाए, कि मुझे पैसे नहीं चाहिए, लेकिन प्रॉपर्टी अपना अधिकार उसमें नहीं जमा सकती, उसको मेंटेनेंस मिलेगी ना कि उसको अधिकार मिलेगा। ओके, ये भी बात मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ। अब बात करते हैं कि पत, जो महिला का उसके सास ससुर की प्रॉपर्टी में क्या अधिकार होता है। देखिए दोस्तों, महिला का उसके सास ससुर की प्रॉपर्टी में अधिकार नहीं होता। वो पति की प्रॉपर्टी में अधिकार कर सकती है, ले सकती है क्लेम, लेकिन उसके सास ससुर की प्रॉपर्टी में अधिकार नहीं ले सकती। इंडिया में कोई ऐसा लॉ नहीं है कि जो ये साबित करे कि महिला जो है अपने सास ससुर की प्रॉपर्टी में भी हिस्सा ले सकती है। लेकिन एक बात ध्यान रखने वाली है कि अगर पति का कोई हिस्सा, कोई शेयर जो है उसके ससुर के पास पड़ा हुआ है, तब महिला अपने पति का शेयर जो है ससुर से क्लेम कर सकती है, लेकिन उसका खुद का क्लेम नहीं कर सकती, अपने पति का क्लेम कर सकती है। सो फ्रेंड्स, ये कुछ इन्फॉर्मेशन मैं आपको आज की वीडियो में बताना चाहता था। I hope आपको ये अच्छी लगी होगी। अगर आपको कोई भी डाउट है इससे रिलेटेड, कोई भी क्वेश्चन है, कमेंट बॉक्स में भी करिए क्वेश्चन, हो सके तो मैं इससे इसके आपके क्वेश्चन के ऊपर अलग से वीडियो भी लेकर आऊँगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, इस वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा अभी तक सो प्लीज़ कर दे, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा।
लीगल एजुकेशन और नॉलेज लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो लेकर आऊँ आपके पास उसकी नोटिफिकेशन आ जाए और आप उस वीडियो को देख सकें।